तो दोस्तों ये वीडियो होने जा रहा है कनेक्टिंग फ़्लाइट के बारे में। अगर आप किसी भी एयरपोर्ट से दिल्ली में Terminal-3 पर लैंड होते हैं और उसके आगे आपकी अगर कनेक्टिंग फ़्लाइट है Terminal-2 या टर्मिनल 1 से, तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर दिल्ली के अंदर तीन एयरपोर्ट अभी ऑपरेशन में है, Terminal-3, Terminal-2 और टर्मिनल 1। Terminal-3, Terminal-2 और टर्मिनल 1 से तीनों से ही डोमेस्टिक फ़्लाइट जाती है और Terminal-3 से आपकी इंटरनेशनल और डोमेस्टिक दोनों फ्लाइट जाती है। तो आपको किस एयरपोर्ट पर जाना है और आपकी कनेक्टिंग फ़्लाइट लेने के लिए आपको Terminal-2 या टर्मिनल 1 पहुंचने के लिए कितना टाइम लगेगा और वहां जाने के लिए कौन सा बेस्ट तरीका है, और आपको एयरलाइन से अगर आप किसी भी एयरलाइन से कनेक्टिंग फ़्लाइट करते हैं तो उसमें कितना टाइम डिफरेंस रखना चाहिए, वो सारी डिटेल इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं। तो इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो दोस्तों मेरा आपसे वादा है कि आपको एयरपोर्ट पर लैंड करने के बाद किसी भी स्टाफ से पूछने की ज़रूरत नहीं रहेगी। खुद से ही बड़ी जल्दी टर्मिनल 1 और Terminal-2 पहुंच सकते हैं। वो सारी चीज़ें मैं आपको अब इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, किसी भी एयरलाइन से अगर आप कनेक्टिंग फ़्लाइट करते हैं तो दोस्तों एयरलाइन का रूल है, एयरलाइन एडवाइस करती है कि आप अपनी कनेक्टिंग फ़्लाइट के अंदर कम से कम एक या दो घंटे का गैप ज़रूर रखिएगा, क्योंकि हो सकता है जिस फ़्लाइट को आप बोर्ड कर रहे हो और नेक्स्ट फ़्लाइट, कोई भी फ़्लाइट डिले हो सकती है, जिसकी वजह से आपका पैसा और टाइम दोनों ख़राब हो सकता है। बट दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि आपको जल्दी पहुंचना होता है, तो इसलिए आप कनेक्टिंग फ़्लाइट के बीच में बिल्कुल टाइम डिफरेंस 30-40 मिनट का रखते हैं या एक घंटे का रखते हैं, जिसकी वजह से आपको सारा काम फ़्लाइट लैंड होने के बाद बहुत जल्दी करना होता है ताकि आप अपनी कनेक्टिंग फ़्लाइट पकड़ पाएँ। सो शुरू करते हैं वीडियो। जैसे ही Terminal-3 पर आप लैंड करते हैं, एयरक्राफ्ट से बाहर निकल के आप टर्मिनल बिल्डिंग में आते हैं और इन वॉकवेज के थ्रू आप अराइवल हॉल जाते हैं। तो वहाँ पर आप देखिएगा, अगर आप पहली बार ट्रैवल कर रहे हैं, सब जगह साइन बोर्ड लगे हुए हैं, तो ये काफ़ी ईजी हो जाता है। पैसेंजर इनको पढ़ के तेज़ी से अपना अराइवल हॉल अराइवल हॉल में जाकर अपना बैगेज कलेक्ट कर सकता है या एयरपोर्ट एग्जिट कर सकता है। तो दोस्तों ये साइन बोर्ड हर जगह बना हुआ है Terminal-3 पर, इनका खासतौर से ध्यान दीजिएगा आप। तो दोस्तों अब जब ये वॉकवेज पर आप आ जाते हैं और धीरे धीरे अराइवल हॉल की तरफ बढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी अगर आप ध्यान देखिएगा, हर पिलर पर हर जगह डायरेक्शन लिखी हुई है कि आपको बैगेज के लिए कहाँ जाना है, ट्रांसफ़र के लिए आपको कहाँ जाना है, और एग्जिट अगर एयरपोर्ट करना है तो कहाँ जाना है, और टर्मिनल 1 और Terminal-2 जाना है तो कहाँ जाना है। तो दोस्तों देखिए ये वीडियो में आगे, ये देखिए इन पिलर्स के ऊपर ये सारी इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है कि आपको क्या-क्या करना है आगे और किस डायरेक्शन में जाना है, कहाँ जाने के लिए। तो दोस्तों देखिए राइट हैंड साइड में जो पिलर है और लेफ्ट हैंड साइड में काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन है, बट पैसेंजर जल्दबाजी में इसको बिना देखे स्किप करके आगे बढ़ जाते हैं, जिससे उनको आगे काफ़ी दिक्कत होती है और काफ़ी स्टाफ से पूछना पड़ता है और कई बार स्टाफ मिसगाइड भी कर देता है और उसका लॉस पैसेंजर को ही होता है, उसका फ़्लाइट मिस हो जाता है और उसका टाइम भी काफ़ी वेस्ट हो जाता है नई फ़्लाइट करने में, और वो अपने डेस्टिनेशन पर टाइम से नहीं पहुंच पाते हैं। ये देखिए इस साइन बोर्ड पर काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है टर्मिनल कनेक्शन के बारे में। तो अगर आपको Terminal-3 से टर्मिनल 1 जाना है तो आपको या तो बाई कैब जाना पड़ेगा या फिर आपको बाई बस जाना पड़ेगा।
जो एयरपोर्ट अथॉरिटी बस प्रोवाइड करती है एयरपोर्ट के बाहर, उससे अगर आप Terminal-3 से Terminal-2 जाना चाहते हैं तो उसके लिए तीन ऑप्शन है, बाई कैब, बाई बस या फिर बाई वॉक भी जा सकते हैं, क्योंकि Terminal-3 से Terminal-2 की दूरी ज़्यादा नहीं है, आमने सामने दोनों एयरपोर्ट है, तो आप पाँच मिनट में बाई वॉक भी वहाँ से जा सकते हैं। दोस्तों जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं अराइवल हॉल जाने से पहले देखिए साइन बोर्ड आपको फिर से दिख जाएंगे, जहां पर अगर आप की फ़्लाइट Terminal-3 से ही है और आपको Terminal-3 में ही ट्रांसफ़र में आपको जाना है तो उसके लिए डायरेक्शन दी हुई है। अगर आपको बैगेज के लिए जाना है वो डायरेक्शन और इंटरनेशनल ट्रांसफ़र में जाना है वो डायरेक्शन है। तो अगर आपका फ़्लाइट Terminal-3 पे है और Terminal-3 से ही आप आगे की फ़्लाइट ले रहे हैं तो आपको right left hand side domestic transfer में जाना है। और अगर आपको बैगेज लेना है या फिर एयरपोर्ट एग्जिट करना है या फिर कनेक्टिंग फ़्लाइट है, उसके लिए आपको आगे ये एस्केलेटर ऐसे दिखाई देंगे। ये सामने एस्केलेटर अराइवल हॉल की तरफ जाते हैं और दोस्तों दोनों तरफ आपको लिफ्ट मिलेगी, आपको right hand side left hand side में। अगर आप चल नहीं पाते हैं, व्हील चेयर आपने की हुई है तो आप बाय लिफ्ट नीचे जा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर भी काफ़ी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन है, ये इन्फॉर्मेशन देखिए आप। अराइवल और इंटरनेशनल ट्रांसफ़र के लिए आपको नीचे जाना है और बैगेज के लिए भी आपको नीचे जाना है। तो दोस्तों जैसे ही अब हम आगे बढ़ते हैं अराइवल हॉल की तरफ, तो आप इन एस्केलेटर से होते हुए नीचे आएंगे और आपको ये, अ, Terminal-3 का अराइवल हॉल जाने का रास्ता मैं आपको बता रहा हूँ। ये एस्केलेटर से नीचे आने के बाद आपको ऐसा ये बुद्धा का आपको बहुत अच्छा डेकोरेशन आपको दिखाई देगा। और यहाँ से जाने के बाद आपको आगे देखिएगा, सीधा जाने के बाद आपको यहाँ पर भी आपको डायरेक्शन लिखा होगा पिलर के पास, आप देख सकते हैं इंटरनेशनल ट्रांसफ़र और ट्रांसफ़र डेस्क और बैगेज एग्जिट के लिए साइन बोर्ड बने हुए हैं। यहाँ से आपको बैगेज एग्जिट के लिए जाना है और फिर इस डायरेक्शन में आपको आगे बढ़ना है। तो अराइवल हॉल में आने के बाद अगर दोस्तों आपकी सेम एयरलाइन के साथ कनेक्टिंग फ्लाइट है तो आप एयरलाइन से बोर्डिंग करते वक्त ही मालूम करेंगे कि आपका बैगेज आपको फाइनल डेस्टिनेशन पर मिलेगा या फिर आप दिल्ली एयरपोर्ट पर अगर लैंड कर रहे हैं तो वह वहाँ से बैगेज आपको कलेक्ट करना पड़ेगा। ये चीज़ आप कंफर्म करके बोर्डिंग कार्ड लेते वक्त ज़रूर कंफर्म करें, वरना आपको इसमें काफ़ी कन्फ्यूज़न हो जाएगा और, अ, कनेक्टिंग फ़्लाइट लेने के लिए आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा दोबारा से इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। तो जैसे ही आप अराइवल हॉल में आते हैं, अगर आपकी सिर्फ फ़्लाइट दिल्ली एयरपोर्ट पर सिर्फ दिल्ली तक है तो आपको ये बैगेज बेल्ट का एरिया आ जाता है। यहाँ पर आपको फ़्लाइट नंबर के आगे बेल्ट नंबर आपको दिखाई दे जाती है। बेल्ट नंबर देखने के बाद आप सीधा उसी बेल्ट पर जाएंगे, जैसे बेल्ट नंबर 1 3 5 6, वहाँ पर ही आपको बैगेज कलेक्ट करना है। हर एयरलाइन का ये देखिए baggage belt number 3 2 1 डले हुए हैं और लेफ्ट हैंड साइड में आपको बैगेज नंबर 5 6 7। तो दोस्तों इस स्क्रीन पर आप अपनी इन्फॉर्मेशन पढ़ेंगे कि इस बेल्ट पर आपका बैगेज आ रहा है, अगर आपको बैगेज लेना है, और उसके बाद उसी बेल्ट पर जाकर अपना बैगेज कलेक्ट करेंगे। अगर आपका फ्लाइट कनेक्टिंग है तो दोस्तों आपको कोई बैगेज नहीं लेना है एयरलाइन से, आप पहले ही कंफर्म करें बोर्डिंग के साथ। और अगर आपको बैगेज कलेक्ट नहीं करना है, आपको बैगेज फाइनल डेस्टिनेशन पे मिलेगा, तो आप दोस्तों सीधा आप जैसे जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे राइट हैंड साइड पे इंफॉर्मेशन डेस्क रहेगा, एयरपोर्ट की साइड से कोई भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हैं और आप सीधा स्ट्रेट जाएंगे तो आपको ये एग्जिट का बोर्ड दिखाई देगा, वे आउट का बोर्ड दिखाई देगा, आप यहाँ से सीधा बाहर जा सकते हैं। दोस्तों जिन पैसेंजर की फ्लाइट टर्मिनल वन से है तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा Terminal-3 से टर्मिनल 1 की दूरी छः से सात किलोमीटर है। तो एग्जिट करने से पहले अराइवल हॉल आपको ये टैक्सी ऑप्शन दिखाई दे जाएंगे। जो भी टैक्सी आपको रीजनेबल पड़े, अगर आपका टाइम कम है कनेक्टिंग फ्लाइट में तो वो टैक्सी हायर करके आप टर्मिनल 1 के लिए जा सकते हैं। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं थर्मल स्क्रीनिंग पैसेंजर्स की की जा रही है एयरपोर्ट अथॉरिटी की साइड से, और आपको मास्क और फेस शील्ड लगाने के लिए बताया जा रहा है। सब जगह ये साइन लिखे हुए हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी की साइड से। अराइवल हॉल से निकलने के बाद जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो ये देखिए इंडिगो और स्पाइस जेट एयरलाइन ने अपनी इन्फॉर्मेशन लगाई हुई है पैसेंजर के लिए कि किस नंबर की फ़्लाइट किस एयरपोर्ट से जा रही है। इन्फॉर्मेशन आप वीडियो पोस्ट करके भी देख सकते हैं। तो उसके बाद आप जब ये इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं आप किसी भी गेट से बाहर जा सकते हैं। ये आप गेट नंबर तीन और दो के सामने निकले हैं और ये आपका डोमेस्टिक अराइवल का एरिया है जहाँ पर आप अराइवल से बाहर निकल कर आए हैं। उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा जैसे ही आप एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं तो जैसे ही आप बाहर निकलने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पर चलेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर भी पिलर के ऊपर सारी मार्किंग की हुई है, सब साइन बनाए हुए हैं कि आपको Teminal चेंज के लिए कहाँ जाना है, मेट्रो के लिए कहाँ जाना है। तो दोस्तों मैं आपके लिए पढ़ना चाहूँगा, डिपार्चर के लिए आपको देखो डायरेक्शन दी हुई है, इंटरनेशनल जाने के लिए डायरेक्शन है, मेट्रो के लिए भी डायरेक्शन दी हुई है और बस पकड़ने के लिए भी, और पार्किंग, शटल बस और आपका अगर विजिटर एंट्री के लिए जाना है, ये सब साइनेज वहाँ पर एयरपोर्ट पर बने हुए हैं। तो इनको अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो दोस्तों आपको बिल्कुल मैं दोबारा बताना चाहूँगा किससे कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है। ये पढ़कर आप सीधा आप अपने जिस भी जगह जाना चाहते हैं वहाँ ईजिली आप जा सकते हैं। तो दोस्तों आगे इस वीडियो में बने रहिए, मैं बनाना चाहूँगा आपको अगर फिर यहाँ से आपको एयरपोर्ट अथॉरिटी की शटल बस लेनी है तो उसके लिए आप जैसे ही आगे बढ़ेंगे, देखिए शटल बस काउंटर आपको मिल जाएगा। ये बस आपको टर्मिनल वन लेके जाती है और इस बस के लिए यहाँ पर एक काउंटर बना हुआ है जो आप देखना चाहेंगे। यहाँ पर आप अपना टिकट दिखाएंगे और टर्मिनल वन डी अगर आपको जाना है वहाँ उसके लिए आपको एक वाउचर दिया जाएगा। अगर आपको दिल्ली मेट्रो आपको पकड़नी है तो इस शटल बस काउंटर के सामने जैसे ही आप देखेंगे ये शटल बस का काउंटर है, यहाँ पर इसके सामने आपको रास्ता बना हुआ है, यहाँ पर कैब की लाइन बनी हुई है, यहाँ से आप सीधा जाएंगे तो आपको मेट्रो जा सकते हैं। ये देखिए शटल बस टर्मिनल वन जाने के लिए लिखा हुआ है, ये शटल बस आपको टर्मिनल वन लेके जाती है जिसका टाइम डिफरेंस आपका बीस से पच्चीस मिनट रहता है। हर बीस पच्चीस मिनट में एक शटल बस टर्मिनल वन के लिए Terminal-3 से जाती है। तो अगर आ, दोस्तों आपकी फ़्लाइट में काफ़ी टाइम है और आपने कनेक्टिंग फ़्लाइट की हुई है और एक डेढ़ घंटा अगर है टाइम, तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट इस शटल बस के काउंटर पर आकर वाउचर लेके और बीस मिनट के बाद जब बस आएगी इस बस को आप बोर्ड करेंगे और उस वाउचर को, जो भी वाउचर आपको दिया जाएगा शटल बस काउंटर से, उसको आप कंडक्टर को बस के अंदर आप दे देंगे, उसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। ये आपको शटल बस आपको Terminal-1 लेके जाएगी। अगर आप वो वाउचर नहीं लेते हैं तो दोस्तों उसके लिए फिर आपको जो भी बस का किराया है वो टिकट आपको लेना पड़ेगा कंडक्टर से। तो आप बिल्कुल स्किप ना करें, जैसे ही बाहर जाएं उसके बाद आप शटल बस के काउंटर पर जाएं और अगर आपकी फ़्लाइट में टाइम है और आप बस से जाना चाहते हैं Terminal-1 फ्री ऑफ कॉस्ट, तो आप अपना शटल बस काउंटर पर जाकर वाउचर लें और वही वाउचर आप, अ, बस कंडक्टर को, को बस में आप दे दें। तो दोस्तों अब बात करते हैं अगर आपकी फ़्लाइट Terminal-3 पे आई है, बाहर निकलने के बाद Terminal-2 जाने के लिए कौन सा रास्ता है। तो दोस्तों देखिए आप राइट हैंड साइड पे पिलर पर Terminal-2 का डायरेक्शन दिया हुआ है और इस रास्ते पे जैसे ही आप बाहर निकल के लेफ्ट हैंड साइड में जाएंगे तो ये सभी पिलर्स पर पिलर नंबर पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। राइट हैंड साइड पे पिलर नंबर 15 रहेगा, उसके आगे पिलर नंबर 16 और 18 तक आपको ऐसे ही आगे बढ़ते जाना है। और Terminal-3 से Terminal-2 जाने के लिए सबसे आसान और सबसे जल्दी जो रास्ता है वो आपका वॉकवे का है कि अगर आप बाई वॉकिंग Terminal-2 जाते हैं तो आप सबसे जल्दी पहुंच पाते हैं। और अगर आप चल नहीं पाते हैं या कोई पेशेंट है या कोई ओल्ड एज पैसेंजर है तो आप कैब का ऑप्शन ले सकते हैं Terminal-2 जाने के लिए। उसके लिए आपको कम से कम 350 या 400 का आपको चार्जेस लगेगा टैक्सी का, बाकी आप टैक्सी काउंटर पर बात कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही अब हम आगे बढ़ेंगे और हम बाई वॉक Terminal-2 जा रहे हैं तो पिलर नंबर 18 पे हम आ, तो, आ चुके हैं। यहाँ पर आपको सिटी बस मिल जाएगी। अगर आपको कश्मीरी गेट तक जाना है तो यहाँ से एक बस जाती है। तो दोस्तों ये सब पैसेंजर जो है आगे Terminal-2 के लिए जा रहे हैं, आप देख सकते हैं ये सामने साइन बोर्ड भी बना हुआ है, Terminal-2 का डायरेक्शन दिया हुआ है। तो बाई वॉक अब Terminal-2 जा रहे हैं यहाँ से, और यहाँ से आप ट्रॉली लेके आराम से जा सकते हैं Terminal-2 तक, उसके लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर आपके पास भारी बैग है तो आप बाहर से Terminal-3 के एक ट्रॉली लेंगे, बैग उस पर रखकर आप सीधा डायरेक्शन है। और ये देखिए यहाँ पर वॉशरूम टॉयलेट की भी सुविधा है लेफ्ट हैंड साइड पे। आगे बढ़ते हुए हम जैसे ही Terminal-2 की तरफ जाएंगे तो आप ये सामने साइन बोर्ड भी देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही हम आगे चलेंगे आप देखते हैं आप Terminal-2 का ये वॉकवे का रास्ता है। यहाँ से इस कॉरिडोर को पूरा करने के बाद ये साइन बोर्ड आप देख लेंगे Terminal-2 का। राइट हैंड साइड पे आपको टर्न करना है। जैसे ही आप राइट हैंड साइड पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये Terminal-2 आपको सामने दिख जाएगा। यहाँ पर ये Terminal-2 का अराइवल एरिया है। यहाँ से जाने के बाद आपको डिपार्चर में जाना पड़ेगा अपनी फ़्लाइट लेने के लिए। तो आगे आप जैसे ही बढ़ेंगे आपको अराइवल हॉल के पास जैसे ही पहुँचेंगे वहाँ पर आपको एक लिफ्ट मिल जाती है। लिफ्ट के सामने आने के बाद आप लिफ्ट में एंट्री करें और देखिए डिपार्चर का साइन बोर्ड यहाँ भी बना हुआ है। लिफ्ट में जैसे ही आप एंट्री करेंगे काफ़ी रश है। लिफ्ट में एंट्री करने के बाद आपको लिफ्ट में जाने के बाद लेवल 2 प्रेस करना है डिपार्चर जाने के लिए। तो लिफ्ट में एंट्री कर लें आप और लेवल 2 प्रेस कर दें। उसके बाद आप जैसे ही लेवल 2 पे पहुँचेंगे वो आपका Terminal-2 का डिपार्चर एरिया आ जाएगा।
तो दोस्तों ये लेवल टू पर आने के बाद Terminal-2 का डिपार्चर एरिया है। यहाँ पर गेट नंबर वन से लेके फोर तक है टर्मिनल में एंट्री करने के लिए। तो दोस्तों अगर आपके पास बोर्डिंग कार्ड है तो आप बोर्डिंग कार्ड दिखाकर एयरलाइन का आप एंट्री कर सकते हैं और फिर चेक इन काउंटर पर जाकर अपना गेट नंबर मालूम करके सिक्योरिटी करने के बाद आप सीधा जाकर अपनी फ़्लाइट बोर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से अगर मैं थोड़ी बहुत भी आपकी हेल्प कर पाया हूँ या आपको ये इन्फॉर्मेशन थोड़ी बहुत भी यूज़फुल लगी है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ ये चैनल मेरा नया है, आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और जहाँ तक भी हो इस वीडियो को शेयर करें।